हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है DK अमेजिंग Knowledge पर। आज का टॉपिक है संस्कृत भाषा के बारे में कुछ अनोखी जानकारियां। अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं। एक, उन्नीस सौ सतासी में अमेरिका की फोर्ब्स पत्रिका के अनुसार संस्कृत कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के लिए सबसे अच्छी भाषा है, क्योंकि इसकी व्याकरण प्रोग्रामिंग भाषा से मिलती जुलती है। दो, जर्मन स्टेट यूनिवर्सिटी के अनुसार हिंदू कैलेंडर वर्तमान समय में इस्तेमाल किया जाने वाला सबसे अच्छा कैलेंडर है, क्योंकि इस कैलेंडर में नया साल सौर प्रणाली के भूवैज्ञानिक परिवर्तन के साथ शुरू होता है। तीन, अमेरिकन हिंदू यूनिवर्सिटी के अनुसार संस्कृत में बात करने वाला मनुष्य बीपी, मधुमेह, कोलेस्ट्रॉल आदि रोग से मुक्त हो जाएगा। संस्कृत में बात करने से मानव शरीर का तंत्रिका तंत्र सक्रिय रहता है, जिससे कि व्यक्ति का शरीर सकारात्मक आवेश के साथ सक्रिय हो जाता है। चार, संस्कृत साहित्य का अधिकतर साहित्य पद्य में रचा गया है, जबकि अन्य भाषाओं का ज्यादातर साहित्य गद्य में पाया जाता है। पाँच, दुनिया के सत्रह देशों में एक या अधिक संस्कृत विश्वविद्यालय संस्कृत के बारे में अध्ययन और नई प्रौद्योगिकी प्राप्त करने के लिए हैं, पर संस्कृत को समर्पित उसके वास्तविक अध्ययन के लिए एक भी संस्कृत विश्वविद्यालय भारत में नहीं है। छह, दुनिया की सत्तानवे प्रतिशत भाषाएं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इसी भाषा से प्रभावित हैं। हिंदी, उर्दू, कश्मीरी, उड़िया, बांग्ला, मराठी, सिंधी और पंजाबी भाषा की उत्पत्ति संस्कृत से ही हुई है। सात, अमेरिका, रूस, Sweden, Germany, England, France, Japan और ऑस्ट्रेलिया वर्तमान में भरतनाट्यम और नटराज के महत्व के बारे में शोध कर रहे हैं। नटराज शिवजी के कॉस्मिक नृत्य है। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के सामने शिव या नटराज की एक मूर्ति है। आठ, विश्व की सभी भाषाओं में एक शब्द का एक या कुछ ही रूप होते हैं, जबकि संस्कृत में प्रत्येक शब्द के 25 रूप होते हैं। नौ, शोध से पाया गया है कि संस्कृत पढ़ने से स्मरण शक्ति, यादाश्त बढ़ती है। दस, इंग्लैंड वर्तमान में हमारे श्रीचक्र पर आधारित एक रक्षा प्रणाली पर शोध कर रहा है। ग्यारह, संस्कृत वाक्यों में शब्दों की किसी भी क्रम में रखा जा सकता है। इससे अर्थ का अनर्थ होने की बहुत कम या कोई भी संभावना नहीं होती। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सभी शब्द विभक्ति और वचन के अनुसार होते हैं।
जैसे अहम गृहम गच्छामि या गच्छामि गृहम अहम दोनों ही ठीक हैं। चौदह। नासा के वैज्ञानिकों के अनुसार जब वो अंतरिक्ष ट्रैवलर्स को मैसेज भेजते थे तो उनके वाक्य उलट हो जाते थे। इस वजह से मैसेज का अर्थ ही बदल जाता था। उन्होंने कई भाषाओं का प्रयोग किया लेकिन हर बार यही समस्या आई। आखिर में उन्होंने संस्कृत में मैसेज भेजा क्योंकि संस्कृत के वाक्य उल्टे हो जाने पर भी अपना अर्थ नहीं बदलते हैं। ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।